नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आज हम बात करने वाले हैं OTOMATION CLIPS के बारे में। बिगनर से लेकर एडवांस तक एक एक चीज देखेंगे बहुत ही जल्दी से। सो लेट्स स्टार्ट। ये हमारे पास है FL STUDIO, हमने खोल लिया है। मैं पैटर्न वन में गया, यहाँ पर हमने already FL keys, harmless, three X oscillator काफ़ी कुछ ले रखा है। मैं FL कीज पे गया, राइट क्लिक, पियानो रोल, और मैं जल्दी से एक मेलोडी बनाता हूँ। ओके, मैं बाहर आया और मैंने यहाँ रखा। अब मैं बनाना चाहता हूँ एक OTOMATION क्लिप। आपको ऑलरेडी मालूम है कि AUTOMATION क्यों होती है, जिनको नहीं मालूम वो मेरा बिगनर भी AUTOMATION मैंने पहले भी, अ, दृष्टिकोण प्रोडक्शंस वाले चैनल के ऊपर एक डाला हुआ है, और मैं आशा करता हूँ आप लोगों को ऑलरेडी पता ही होगा OTOMATION क्लिप क्या है। नहीं पता तो बहुत ही जल्दी से हम देखते हैं। ये बिल्कुल सीधी मेलोडी चल रही है। मैं चाहता हूँ ये धीरे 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 इसका वॉल्यूम स्टार्ट हो, कम हो, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इसका वॉल्यूम नॉब है, मैंने किया right click, create AUTOMATION clip, और हमारे पास ये क्रिएट AUTOMATION क्लिप जैसी मैंने किया ये हमारे पास आ गई। अब पहली चीज़ मैं आपको बता दूं बिफोर, uh, चेंजिंग दिस, मान लीजिए मेरा गाना कुछ इस तरह से है, कुछ यहाँ लगा हुआ है, कुछ वहीं है, कुछ कहीं भी है, राइट। और मैं इस एरिया के ऊपर एक AUTOMATION क्लिप लगाना चाहता हूँ। तो अगर तो मैंने सीधा ये किया कि मान लीजिए पैनिंग पे मैं जा रहा हूँ, right click, create AUTOMATION clip, तो ये पूरे गाने के ऊपर आ जाएगी। फिर आप इसको यहाँ से छेड़ोगे कि मुझे तो सिर्फ इतने सेक्शन में चाहिए था। अगर आपको पर्टिकुलर एक सेक्शन में ही चाहिए था तो बस मैं इतनी सिलेक्शन करूंगा, चाहे इतनी, चाहे इतनी, चाहे इतनी, जितनी भी आपको चाहिए। फिर मैं वहां जाऊंगा, मैंने किया right click, create AUTOMATION clip. अब जितनी मैंने सिलेक्शन की थी देखिए एग्जैक्टली उतने में ही आई, आपको ज़्यादा काटने पीटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जब भी आप AUTOMATION क्लिप बनाने वाले हैं किसी पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट पे, किसी पर्टिकुलर ट्रैक में, तो पहले इसे सिलेक्ट कर लीजिए कि कहाँ से कहाँ आपको चाहिए, फिर आपके पास बहुत ही ईजी हो जाएगा। मैं इसे फिलहाल नहीं छेड़ रहा हूँ, हम यहाँ पर आते हैं और इन सबको मैं वापस रिमूव कर देता हूँ। चलिए, बहुत सिंपल, स्टार्ट पे और एंड पे हमारे पास एक कंट्रोल पॉइंट दिया होता है। इसे मैंने किया थोड़ा सा जूम, हम अच्छी तरह देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। मैंने स्टार्ट वाले को पकड़ के नीचे कर दिया, बहुत सिंपल। मैं देखता हूँ वॉल्यूम नॉब आप देखिएगा वो भी नीचे हो गई है। मैं प्ले करूंगा, ये धीरे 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 मेरा ग्राफ ऊपर जाता जाएगा और साथ ही वॉल्यूम भी बढ़ता जाएगा, राइट। बहुत सिंपल था। अब मैंने क्या किया, इसको वापस जहाँ पर वो था वहाँ लाना चाहता हूँ। वो कैसे आएगा, इसके बराबर चाहिए तो मैं इस पॉइंट पे गया, राइट क्लिक, मैंने किया कॉपी वैल्यू, और मैं इस पॉइंट पे आया, राइट क्लिक पेस्ट वैल्यू, वो एग्जैक्टली वहीं पर आ गया जहां वो पहले था, बिल्कुल बराबर, राइट, कोई वॉल्यूम कम ज़्यादा नहीं। अब मुझे कोई भी कंट्रोल पॉइंट बीच में अगर बनाना है तो मुझे राइट क्लिक से बनाना है, माउस का राइट क्लिक। बहुत लोगों को राइट और लेफ्ट में कंफ्यूजन होगी, तो आराम से इत्मीनान से करके देखिएगा। राइट क्लिक पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, मैं प्रेस करके रखूंगा, मैं छोड़ नहीं रहा हूं। मैंने प्रेस किया, अभी मैंने प्रेस कर रखा है, ये देखिए कंट्रोल पॉइंट मेरे हाथ में आ गया वहां जहां भी मैंने क्लिक किया था। अब मैं इसको ऊपर नीचे आगे पीछे कहीं भी मूव कर सकता हूं, लेकिन जैसे ही मैंने अपना राइट क्लिक छोड़ा, मेरे हाथ से वो छूट गया। अब मुझे अगर इसे चेंज करना है तो लेफ्ट क्लिक से होगा, राइट से नहीं, क्योंकि अगर मैंने राइट क्लिक दिया कहीं भी तो एक और कंट्रोल पॉइंट बन जाएगा। इसलिए ऑलरेडी जो एक कंट्रोल पॉइंट बन चुका है उसे छेड़ने के लिए मुझे लेफ्ट क्लिक से, जो नॉर्मल क्लिक से हम कंप्यूटर चलाती हैं, उसे पकड़ा, ऊपर कर दिया, इसे पकड़ा, नीचे कर दिया। राइट क्लिक करेंगे तो एक और पॉइंट बन जाएगा, राइट क्लिक करेंगे एक और पॉइंट बन जाएगा, right click, right click, right click, right click. और इनको मूव करना है तो लेफ्ट क्लिक से कि तुम चलो नीचे, तुम चलो ऊपर, तुम काफ़ी ऊपर, तुम काफ़ी नीचे, राइट। बहुत सिंपल। अब ये बीच में क्या चीज़ दी गई है ग्राफ के बीच में, आप देख रहे हैं दो कंट्रोल पॉइंट्स के बिल्कुल 50% अगर सेंटर में देखिए तो हमें एक यहाँ पर एक कुछ सर्कल सा दिया हुआ है। मैं कोई भी कंट्रोल पॉइंट पकड़ता हूँ, चलिए मैं यहाँ पकड़ा, और अंडू भी हो सकता है, पहले मैं आपको बता दूं, कंट्रोल ऑल्ट जेड, मैक वाले कमांड ऑल्ट जेड, ये देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और ये बिल्कुल वापस चला गया। बहुत ईजी था, अंडू कर दिया। मैंने राइट क्लिक से एक पॉइंट लिया, ठीक। अब ये जो पॉइंट लिया है, अगर मैं इसे करूं राइट क्लिक तो इस पॉइंट की बहुत सारी ऑप्शंस आ जाती हैं। मैंने सिंपली किया स्टेयर। अब जब मैंने स्टेयर किया, इसे मैं थोड़ा और नीचे करता हूं, आपको अच्छी तरह समझ आएगा। एग्जैक्टली वैसा ही है, कुछ डिफरेंस तो नहीं दिख रहा। मैंने इसे पकड़ा और ऊपर नीचे किया, मैं ऊपर कर रहा हूँ, ऊपर कर रहा हूँ, धीरे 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 धीरे, और ये देखिए स्टेयर, सीढ़ियाँ, पौड़ियाँ, वो बननी आ गई, सो दैट कोई भी मेरी AUTOMATION है वो यूं करेगी। मैंने इसे पकड़ा, नीचे किया, वो वापस उस तरह से चला गया। मैं राइट क्लिक करूंगा, मान लीजिए मैंने ये किया, मैं इस पर राइट क्लिक करता हूं, जैसा था वैसे ही हो जाएगा। ये देखिए ये कुछ भी बना है, राइट क्लिक इस सर्कल के ऊपर क्लिक, और ये वापस वैसा ही हो गया। मैंने फिर से इसे राइट क्लिक किया और मैंने कहा मुझे स्टेयर नहीं चाहिए, मुझे चाहिए एक डबल कर्व। तो डबल कर्व से क्या हो जाएगा, ये देखिए मैं पकड़ के ऊपर नीचे कर रहा हूँ और वो डबल कर्व बन गई। राइट क्लिक, ओ सॉरी, मैंने एक और पॉइंट कर दिया, डिलीट, इसके ऊपर राइट क्लिक, वापस वो जैसा था वैसा ही हो गया। फिर से राइट क्लिक किया और मुझे चाहिए होल्ड। अब ये होल्ड क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए होल्ड, होल्ड करने पर अगर मुझे इस तरह से चाहिए ऊपर नीचे ऊपर नीचे, तो मुझे बार बार पॉइंट्स लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए होल्ड, अब वो याद रखेगा जितने भी कंट्रोल पॉइंट्स बनेंगे वो होल्ड वाले बनेंगे। राइट क्लिक, राइट क्लिक, Right click, right click, right click, right click. मैं कहीं भी क्लिक करता जाऊंगा, चाहे मैं देखिए इसे पकड़ के रखूं तो भी वो चीज़ हो जाएगी। बहुत सिंपल, अपने आप ही। फिर मैंने क्या किया, ये वाला जो एक पॉइंट लिया है, राइट क्लिक, इसे होल्ड की जगह मैंने कर दिया सिंगल कर्व। अब ये सिंगल कर्व हो गई है, नीचे ऊपर नीचे ऊपर, राइट। तो बहुत ही सिंपल चीज़ है। कंट्रोल ऑल्ट जेड, वापिस वो पीछे चली गई। इसको भी कर देते हैं डिलीट और ये बिल्कुल ऐसी हो गई है, ठीक। अब मैं क्या करता हूं, मान लीजिए मुझे ये जो OTOMATION बन गई है कुछ भी, ये मुझे डिलीट करनी थी, तो मैं कैसे करूंगा, यहां गया, यहां ऑल लिखा है, इस पर क्लिक किया, यहां आया AUTOMATION, यहां पर ये ऑटोमेशंस दी गई हैं, चलिए सारी डिलीट कर देते हैं। ये डिलीट करने के बाद भी अभी 100% AUTOMATION डिलीट नहीं हुई है। हम जाएंगे करंट प्रोजेक्ट, यहाँ से गए हम पैटर्न्स, और यहाँ पर हमारे पास है इनिशियलाइज्ड कंट्रोल्स, और यहाँ पर नीचे दी है कि आपने एफ एल कीज वॉल्यूम और एफ एल कीज पैनिंग पे AUTOMATION लगाई थी। Right click delete event, right click delete event. अब वो परमानेंटली जो AUTOMATION है वो डिलीट हो चुकी है। ओके, क्योंकि काफ़ी मुझे क्वेश्चंस पूछते हैं कि जी आ, हमने AUTOMATION लगाई थी, अब नहीं चाहिए, हटाना चाहते हैं तो किस तरह होगी। ये एक पक्का तरीका है AUTOMATION क्लिप को डिलीट करने का। आइए मैंने इसे किसी नंबर में डाला, मैं छः नंबर के मिक्सर चैनल में गया, छः नंबर में वो आ गया है। मैं इस वॉल्यूम के साथ खेलना चाहता हूँ या इस पैनिंग के साथ खेलना चाहता हूँ, या फिर यहाँ कोई भी मैं इफेक्ट लूँगा उसके साथ मैं खेलना चाहता हूँ। ठीक है, चलिए इस वॉल्यूम के साथ 99.9% कोई भी नॉब, चाहे ये स्टीरियो मोनो वाली नॉब हो गई, चाहे आ, ये पैनिंग वाली नॉब हो गई, चाहे वॉल्यूम है, चाहे कोई भी वीएसटी के अंदर इफेक्ट है, 99.9% हमारे पास जो फेडर और नॉब्स होंगी वो हम ऑटोमेट कर सकते हैं सिंपल इस तरीके से। Right click, create automation clip, इस पर क्लिक किया, मैंने सिलेक्शन नहीं बनाई थी इसलिए देखिए जहां तक भी वो गाना है पूरी AUTOMATION क्लिप वहां पर आ गई है। अब मैं यहां पर क्या करता हूं, मैं एक क्लिप बनाता हूं। यहां क्लिक किया, राइट क्लिक, मैंने इसे कर दिया होल्ड। होल्ड से क्या फ़ायदा हुआ, ये देखिए कितनी अच्छी ऑप्शन है होल्ड, देख रहे हैं। आइए अब देखते हैं कि वो क्या चीज़ बनी। वो अपने आप चलेगा ऊपर नीचे ऊपर नीचे, और वॉल्यूम का जो फेडर है अपने आप देखिए इस तरह से मूव करेगा। अब मैंने क्या किया, मैंने लिया पैटर्न टू, मैं यहाँ गया, double click, harmless, right click piano roll, थोड़ा सा कम कर देते हैं इसका वॉल्यूम, मैंने वेलोसिटी कम की है और ये रख दिया, इसे बंद किया। अब मैं चाहता हूं कि इसके भी वॉल्यूम पे मैंने क्या किया, इसे मैं चलिए किसी और नंबर में ले गया, पाँच नंबर में, और मैं यहाँ गया, ये हार्मलेस की है, right click, create automation clip, volume fader पे मैंने एक और AUTOMATION क्लिप ले ली है इसके लिए। मैं चाहता हूं एग्जैक्टली जो ये है यही चीज़ यहाँ कॉपी पेस्ट हो जाए, मुझे फिर से ये सारा डिज़ाइन ना बनाना पड़े। तो मैं क्या करूँगा, बहुत ही सिंपल। देखिए ये जो AUTOMATION क्लिप है ये यहाँ पर तो है जहाँ हम डिज़ाइन करते हैं, ये ऊपर थोड़ा सा डार्क हिस्सा आ जाता है जहाँ ये निशान बना हुआ जाता है, राइट। आप किसी भी क्लिक के ऊपर देखेंगे पतला सा डार्क हिस्सा आता है। तो मैं इस डार्क वाले हिस्से पे गया, डबल क्लिक, हमारे पास AUTOMATION की ये चीज़ आ गई। यहाँ पर हमें एक स्पैनर दिया गया है जिसे कहते हैं हम आर्टिकुलेटर टूल्स। इस पर क्लिक किया और आया कॉपी स्टेट, कॉपी हो गया। अब मैं यहाँ गया, ये देखिए ये ऊपर ये डार्क वाले हिस्से में गए, डबल क्लिक, यहाँ क्लिक किया, पेस्ट स्टेट, और स्टेट पेस्ट की हमने काट दिया। देखिए एग्जैक्टली सेम। इसे मैं बंद करता हूं और हार्मलेस वाले को सुनते हैं। वो साथ में क्यों मूव कर रहा है, क्योंकि उसकी AUTOMATION भी ऑन हो रखी है। चलिए दोनों को ऑन करते हैं और सुनते हैं क्या बना। मुझे याद नहीं सेम स्केल पे बनी है मेलोडी या नहीं। नाइस। अब आप पूछोगे कि ये तो इंटरनल है कि हमें कोई हार्मलेस स्टॉक वीएसटी है, three X oscillator stock VST है, एफएल की स्टॉक वीएसटी है, ये सब भी स्टॉक अंदर की ही नॉब्स, अंदर की ही फेडर है, इन पे चल जाता है। एक्सटर्नल वीएसटी के अंदर हम क्या करें, तो चलिए यहाँ से मैं लेता हूँ एक एक्सटर्नल वीएसटी लैब्स, ये मैंने लिया, ठीक है। और मान लीजिए इसकी मैं कोई एक नॉब ऑटोमेट करना चाहता हूँ, ये रही ट्यून, ठीक है, मैं इसको ऑटोमेट करना चाहता हूँ। राइट क्लिक करता हूँ तो क्रिएट AUTOMATION क्लिप की ऑप्शन ही नहीं आती। क्यों? क्योंकि एक्सटर्नल वीएसटी है। तो मैं क्या करूंगा, एक बार इस पर क्लिक कर दिया, थोड़ा सा चलिए मैंने मूव कर दिया, व्हाटएवर, ठीक है। फिर मैं इसे वहां ले गया जहां से मैं स्टार्ट करना चाहता था, मैं ले गया minus twelve point nine six, okay, और मैंने इसे काट दिया। पैटर्न थ्री लैब्स, हमने यहाँ पर एक मेलोडी बना दी और मैं अकेला, चलिए फिलहाल ये। अब जो ये था ये चीज़, इसको मैं करना चाहता हूँ ऑटोमेट, तो कैसे करूँगा? आप यहाँ देखेंगे, यहाँ हमारे पास एक नॉब सी बनी हुई है, इसके ऊपर मैं लेके जाता हूँ तो हिंट पैनल क्या बोलता है, मल्टी लिंक टू कंट्रोलर्स। इस पर राइट क्लिक किया, उसने कहा आपने जो बिल्कुल लास्ट नॉब जो छेड़ी है वो है ग्लोबल ट्यून और लैब्स की, आप उसके साथ क्या करना चाहते हैं? मैंने कहा जी मैं क्रिएट AUTOMATION क्लिप करना चाहता हूँ। उसने कहा कर दो क्लिक, मैंने क्लिक कर दिया और हमारे पास, अरे कोई दो चीज़ों पे क्लिक कर गया मैं हार्मलेस के साथ, चलिए कोई बात नहीं। अब मैं इसे क्या करता हूँ, ये देखिए मैं कहीं भी क्लिक करता जा रहा हूँ। अब हम देखते हैं सिर्फ इसे ऑन और इसकी AUTOMATION ऑन, और हम देखते हैं कि ये मूव करता है या नहीं। देखिए माउस मेरा साइड पे है, वो देखिए उसकी ट्यूनिंग अपने आप छेड़ रहा है वो। तो इस तरह से आप किसी भी एक्सटर्नल वीएसटी जो स्टॉक वीएसटी नहीं है उसे हम कर सकते हैं ऑटोमेट, राइट। अब हम थोड़ा और एडवांस तरीके में जाते हैं। मैं यहाँ गया, इस पे किया क्लिक और इस पे किया क्लिक, थोड़ा चेंज करते हैं इसे, ये पकड़ा, ये पकड़ा और मैं यहाँ ले गया। चलिए इसे किया मैंने डिलीट, ये भी कर दिया डिलीट और right click delete, right click, कोई भी कंट्रोल पॉइंट को हम राइट क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। अब ये बिल्कुल नॉर्मल बन गई है। मैं क्या करने वाला हूँ, देखिए बड़े ध्यान से देखिएगा, ये मेरा माउस पॉइंटर धीरे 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 ऊपर गया, लेफ्ट में पहले ये मूव का आया और मैं और गया, बिल्कुल कॉर्नर में हाथ बना आ गया। आपने देखा ये मेरा पॉइंटर है, ये जा रहा है, टॉप लेफ्ट पे गया, AUTOMATION क्लिप किया और ये हाथ बना आ गया। इस पर क्लिक किया, बहुत सारी ऑप्शंस आ गई। इन ऑप्शंस में से one two three four articulator tools, और मैं यहाँ गया और हमारे पास एक चीज़ है क्रिएट सीक्वेंस, मैंने क्लिक कर दिया। सीक्वेंस क्रिएट करने के लिए हमारे पास एक चीज़ है, आप ऑलरेडी देखिए वहां पर एक सीक्वेंस बना हुआ आ भी गया है बाय डिफॉल्ट। ये कैसा सीक्वेंस आ गया? सबसे पहले मैं देखूंगा जो इसका लेवल है वो ऊपर नीचे है, देखिए ये ऊपर कर दिया, नीचे कर दिया, आप देख रहे हैं इसको वो छेड़ रहा है, लास्ट वाले को, ये लास्ट वाला, ये उससे पीछे वाला बिल्कुल बंद, थर्ड लास्ट बिल्कुल ऊपर, फोर्थ लास्ट थोड़ा ऐसे। मैं यहाँ से एकदम परफेक्ट, कहाँ मैं वो हाथों से बनाता, कितना AUTOMATION ईजी है, यहाँ पर ऑलरेडी ऑटोमेटिकली वो बन पा रहा है। मैंने कहा ये लेकिन यहीं ख़त्म हो गई, मुझे तो आगे तक चाहिए थी, तो ठीक है यहाँ क्लिक, फिर यहाँ क्लिक, यहाँ क्लिक, यहाँ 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 यहाँ, चलिए यहाँ तक, और आगे चाहिए, आप जितना मर्जी आगे जाते जाइए उतना ही आगे जाती रहेगी। वापस जाना है, राइट क्लिक, वापिस आ गए, वापिस आ गए, वापिस आ गए। सिंपल राइट क्लिक से कम होता जाएगा, लेफ्ट क्लिक जिससे सिंपल है वो बढ़ता जाएगा। और बीच में मैंने क्लिक नहीं किया, देखिए बीच में वो खाली है, मैंने कहा नहीं बीच में भी दे दो, एक बीच में दे दिया और एक एंड में फिर एक दे दिया, राइट। अब यहाँ पर जो स्लोप है, मेरी स्लोप की बात कर रहा हूं मैं, यहाँ आए डिके, मेरी स्लोप डिके क्या होनी चाहिए, मैं पहले बता दूं स्लोप क्या चीज़ है। ये जो ऊपर से आप देख रहे हैं, ये ये जो स्लोप है ये किस तरह की होनी चाहिए। मैंने कहा पहले वाले की थोड़ी ऊपर, देखिए ऊपर हो गई, इस वाले को थोड़ा नीचे करना चाहता हूँ, ठीक है मैं थोड़ी नीचे कर दी, ये नीचे होगी। इस वाले को फिर ऊपर बनाते हैं, फिर ऊपर, इसको फिर नीचे, फिर नीचे, उस हिसाब से इसकी साउंड में वेरिएशन आएगी।
ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, और फिर सब नीचे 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 नीचे, ऊपर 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 ऊपर, नीचे नीचे नीचे, ऊपर ऊपर। तो देखिए एग्जैक्टली किस तरह से चीज़ बन गई। फिर मैं आया सस्टेन लेवल। मेरा सस्टेन लेवल मतलब कितना ऊंचा और कितना नीचा होना चाहिए। ऊपर हो ये स्लोप नीचे हो, ये और स्लोप ऊपर जा रही हो, ये स्लोप एकदम नीचे जा रही हो, तो मैं इस तरह से छेड़ सकता हूँ। रिलीज स्लोप, मेरा जो एंड पॉइंट की रिलीज है, देखिए वो एंड पॉइंट के एंड उसका गोल होना चाहिए, एंड उसका टाइट होना चाहिए, जो बिल्कुल ये वाले पॉइंट है ये रिलीज, क्योंकि इस पूरी स्लोप का ये एंड पॉइंट है। ये देखिए ऐसे या ऐसे, तो मैं इनको भी छेड़ सकता हूँ। तो अटैक डिके सस्टेन रिलीज, सिर्फ स्लोप की बात कर रहे हैं हम। यहाँ पर है अटैक डिके सस्टेन, यहाँ पर जो हमें दी गई है ये ओवरऑल जो मेरी वेव करी, जो मेरी शेप बनी है ये वेव की, उसकी बात करें। देखिए अटैक बढ़ाएंगे तो ये अटैक ऐसा होना शुरू हो गया, मैंने डिके छेड़ा तो जल्दी से कम हो गया, ज़्यादा हो गया, सस्टेन बढ़ाया ओवरऑल वॉल्यूम कम, सस्टेन कम किया ओवरऑल वॉल्यूम डाउन। तो ये स्लोप का है, ये ओवरऑल वेव का है। देन कम्स रीसेट, मैं ये रीसेट करना चाहता हूँ, reset, sustain level reset, reset, decay करना है, रीसेट, रीसेट हो गया। तो वापस देखिए कैसे सेट होती जा रही है वो चीज़ें। देन कम्स रैंडमाइज, इस पर क्लिक किया, आप हर बार इसे क्लिक करते रहेंगे, अलग अलग तरह के डिज़ाइन बनते रहेंगे। देखिए ये बन गया, ये बन गया, आप ऊपर देखते रहिए, अब कोई और डिज़ाइन, अब कोई और डिज़ाइन, फिर कभी कुछ और। अब फाइनली आपने एक डिज़ाइन सिलेक्ट किया कि हाँ ये होना चाहिए। अब इसको आप थोड़ा सा ह्यूमनाइज कर देंगे, हल्का हल्का वो रहेगा यही, हल्का हल्का ऊपर नीचे ऊपर नीचे छेड़ देगा, सो दैट थोड़ा सा वो इंसानी तौर पे इसमें इमोशंस आ जाए, रोबोटिक ना लगे। ये देखिएगा, देख रहे हो, हल्का हल्का वो छेड़ता है, बस ठीक है, एक्सेप्ट कर दिया, चला के देखिए, राइट। तो किसी भी साउंड के ऊपर आप इस तरह से AUTOMATION क्लिप्स कर सकते हैं, चाहे आप फिल्टर ले लो, चाहे कोई ईक्यू ले लो, आ, किसी भी चीज़ के ऊपर, किसी भी नॉब के ऊपर, किसी भी फेडर के ऊपर आप AUTOMATION क्लिप लगा सकते हैं। AUTOMATION डिलीट कर सकते हैं, जिस तरह से मैंने बताया कैसे डिलीट करें। एक साउंड की AUTOMATION को कैसे हम कॉपी करके दूसरे साउंड के AUTOMATION पे पेस्ट कर सकते हैं, और आर्टिकुलेट इफेक्ट के साथ हम कितने अच्छे एकदम पक्के, वैसे हम हाथ से बनाते हैं कितनी मुश्किल होती है, देखिए कितने परफेक्टली डिजाइंड वो बन गए हैं, राइट। सो बिगनर से लेकर एडवांस तक सारी AUTOMATION क्लिप्स किस तरह से लगती हैं, एक्सटर्नल वीएसटी के ऊपर किस तरह से लगती है इस नॉब से, वो भी हमने देख लिया। तो इसकी प्रैक्टिस करते रहिए, AUTOMATION एक बहुत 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 ज़बरदस्त टूल है, राइट। ये मेरा YouTube है, youtube dot com slash Dev next level. हमारे यहाँ पर लेक्चर्स आ रहे हैं ऑलरेडी। यहाँ पर अभी मोनो वर्सेस स्टीरियो का मैंने बताया था, उससे पहले वोकल प्रोसेसिंग के चल रहे हैं, अभी दो एपिसोड आए हैं, तीसरा बहुत जल्दी आने वाला है। ज्वाइन बटन हमारा आ गया, आप ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शंस आ जाएंगी, सिल्वर, गोल्ड और डायमंड, अलग अलग मेंबर्स को अलग अलग perks मिलने वाले हैं, जो ऑलरेडी मैं प्रोवाइड करना मैंने शुरू कर भी दिया है। डायमंड वाले को मेरी बिहाइंड द शूट की वीडियोस वगैरह मिलेंगी और गोल्ड और सिल्वर वाली की चीज़ तो मिलती रहेगी। सिल्वर और गोल्ड वालों को भी उस तरह से अलग अलग पर्क्स मिलते रहेंगे, किसी को पोस्ट मिलेगी म्यूज़िक प्रोडक्शन से रिगार्डिंग और किसी को वॉलपेपर्स, किसी को वीडियोस, किसी को बीटीएस वीडियोस, वो सारी सिर्फ मेंबर्स के लिए होंगी जो ज्वाइन करते हैं। मैंने अभी परसों ही वीडियो डाली भी थी ज्वाइन बटन के ऊपर, राइट। ये मेरा Facebook है, Facebook dot com slash Dev next level. मुझे आप यहाँ पर ज़रूर लाइक कीजिए। मेरा Instagram dot com slash Dev next level, मेरे सारे अपडेट्स यहीं पर आते हैं। अभी मैं एक पुरानी अपनी किसी शूट की मैंने वीडियो शेयर की थी, ज्वाइन बटन के बारे में बता रहा हूँ, वोकल प्रोसेसिंग के बारे में, और भी सारा दिन मेरे क्या क्या है वीडियो शूट होते हैं। आर नेत पाजी के साथ मेरा गाना आया था, सिंगा पाजी के साथ बहुत जल्दी आएगा, और भी बहुत सारे यहाँ पर अपडेट्स हैं, तो मुझे ज़रूर फॉलो कीजिए। और मेरा SoundCloud, Soundcloud dot com slash Dev next level, मेरी सारी साउंड्स आप यहाँ जाकर सुन सकते हैं। तो मिलते हैं किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out, नमस्ते।
Dev next level.